हाँ तो भाई कैसे हो सारे, बढ़िया। तो पहले बातचीत करते हैं भाई एक म्यूज़िक लेवल के बारे में जिसका नाम है T-SERIES. और ये एक ऐसा लेवल है भाई जिसको सिर्फ और सिर्फ हनी पाजी ने बनाया है। बनाया का मतलब भाई हनी पाजी की वजह से इस म्यूज़िक लेवल को ग्रोथ मिली है। लिटरली तुम हनी पाजी के जितने भी ट्रैक्स हैं ना भाई वो उठा के देख लेना। पहली बात तो हनी पाजी इस म्यूज़िक लेवल से कभी भी साइन नहीं थे, ठीक है। जो म्यूज़िक लेवल था उसको हनी पाजी का स्टारडम बहुत अच्छे से पता था, उनका फैन बेस बहुत अच्छे से पता था, तो हनी पाजी वहीं से गाने देते थे और ये लोग भाई पैसा लगाते थे हनी पाजी पे। बट हनी पाजी ने भाई ड्यू टू सम रीज़न उसको लेफ्ट कर दिया। लेकिन ये जो म्यूज़िक लेवल है ना भाई, तगड़ा फ़ायदा उठाता है हमेशा से। हनी पाजी के भाई उस म्यूज़िक लेवल पे कितने ज़्यादा गाने हैं, कम से कम 25-30 गाने पड़े हुए हैं और भाई तगड़े सुपर डुपर हिट हैं भाई, चार्ट बस्टर्स हैं। मतलब भाई लिटरली अभी तक लोग उनको सुनते हैं लूप पे, है ना। और भाई ये जो गाने हैं ना ये तब के हैं जब 4G era भी नहीं था, है ना। 2G 3G के टाइम पे हनी पाजी ने उस पर गाने निकाले थे और भाई इतने तगड़े तगड़े व्यूज़ आए थे ना भाई। जो ट्रैक है हनी पाजी का धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना, भाई वो पहला इंडियन म्यूज़िक सीन का ऐसा ट्रैक था जिसके 200 मिलियन प्लस व्यूज़ पार हुए थे विदाउट जियो। तो ये म्यूज़िक लेवल ना हनी पाजी ने भले ही छोड़ दिया, लेकिन ये लोग उनकी हाइप का फ़ायदा हमेशा लेने आते हैं। कैसे? जब कला स्टार आया था उस टाइम पे उन्होंने हनी पाजी के जितने भी ओल्ड ट्रैक्स थे ना, नॉस्टैल्जिया ट्रैक्स, भाई सारे के सारे ट्रैक्स का सत्यानाश मार दिया था। सबको रीमिक्स कर करके डाल रहे थे और भाई व्यूज़ ले रहे थे, समझ रहे हो ना भाई। ऊपर से अभी आने वाला है हनी पाजी का लव डोज का सीक्वल जिसका नाम है vigdiyaan heeran. और भाई नाम चेंज क्यों है सबको पता है, म्यूजिक लेवल दूसरा है, that's why नाम चेंज है, वरना उसका नाम लव डोज 2.0 होता। और ऐसा ही कला स्टार के टाइम पे हुआ था। तो भाई T-SERIES ने पता है फिर से क्या गंदी हरकत करी है कि उन्होंने लव डोज 2.0 करके एक और ट्रैक निकाल दिया जो बेसिकली एक रीमिक्स ट्रैक है। भाई इतना घटिया रीमिक्स करवाया है, मतलब भाई कितना गिर सकते हैं। म्यूज़िक लेवल भी ये प्रूफ करते हैं कि हनी सिंह का फैन बेस, हनी सिंह की जो स्टारडम है भाई किसी की भी नहीं है इतनी खतरनाक। भाई तुम खुद सोचो ना, वर्ल्ड का number 1 most subscribed YouTube channel है T-SERIES, और वो भी हनी पाजी का कितना ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं, है ना। उनको अच्छे से पता है कल हनी पाजी का बिगड़ियाँ हीरा ट्रैक आने वाला है जो लव डोज का सीक्वल है, तो इन्होंने एक दिन पहले ये ट्रैक निकाल दिया। तो ये प्रूफ करता है क्यों लोग हनी पाजी को ओजी बोलते हैं, गोट बोलते हैं, लेजेंडरी आर्टिस्ट कहते हैं, इंडिया का नंबर 1 म्यूजिक आर्टिस्ट कहते हैं। भाई तुम खुद समझ जाओ क्या सीन है। T-SERIES ने हनी पाजी को बहुत ज़्यादा अप्रोच करा एल्बम्स के लिए, ट्रैक्स के लिए, बट अपने हनी पाजी नहीं गए क्योंकि उनके भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। भाई रिस्पेक्ट है इस बंदे के लिए जो इतने बड़े म्यूज़िक लेवल को, वर्ल्ड के मोस्ट सब्सक्राइब यूट्यूब चैनल को भी इग्नोर कर देता है।
गजब बेइज्जती है।
इसी वजह से जो है T-SERIES हनी पाजी के पुराने गाने को रीमिक्स करके और उनको रीमेक भी करते हैं भाई अपनी बॉलीवुड मूवीज़ में, ताकि भाई हाइप मिल सके हनी सिंह के नाम से। मतलब अभी कुछ आर्टिस्ट तो चल ही रहे हैं भाई हनी पाजी के नाम से, हर गाने में शॉर्ट सबलिमिनल्स लेके, और अभी तक भाई म्यूज़िक लेवल्स भी चल रहे हैं। ये भाई हनी पाजी की पावर है, है ना। एनीवेज आगे बातचीत करते हैं। तो भाई बिगड़ियाँ हीरा ट्रैक सुबह 11 बजे जी म्यूज़िक लेवल से देखने को मिल जाएगा। तो मैंने आपको कल लास्ट वीडियो में भी बताया था करना क्या है। जैसे ही ट्रैक आता है ना भाई 10 से 20 कमेंट्स कर देना एक बंदा, ठीक है, ज़्यादा रीच मिलेगी। और जितने भी आपके कॉन्टैक्ट्स में है ना सबको शेयर करना है ट्रैक को हर एक प्लेटफॉर्म पे, है ना। और अगर रील्स बनाते हो, अच्छे अच्छे स्टेटस बनाते हो तो भाई बना के डालो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले। ट्रैक को लाइक तो करना ही करना है। और अगर बिलबोर्ड तक लेके जाना है ना ट्रैक को, तो आपको ना स्ट्रीम करना पड़ेगा ट्रैक हर एक म्यूजिक प्लेटफॉर्म पे, लाइक स्पॉटिफाई जो सबसे ज़्यादा मैटर करता है, अमेजोन म्यूजिक, इसके अलावा जियो सावन, विंक म्यूजिक, जितने भी भाई ऑडियो प्लेटफॉर्म्स है ना वहाँ पे स्ट्रीम करना पड़ेगा ट्रैक को, तभी आप जो है बिलबोर्ड चार्ट्स पे ट्रैक को देख पाओगे। यूट्यूब उसमें ज़्यादा मैटर नहीं करता। इसके अलावा उर्वशी ने भी ट्वीट करा था, yes I am very excited, hashtag Amra the queen is back with the real goat Yo Yo Honey Singh after 10 years long. Honey Paaji लिखते हैं भाई, ट्वीट करते हैं, you will get to know it tomorrow, are you ready for it, Urvashi Rautela. Amazon music भी भाई एक ट्वीट करता है, double the dose double the love, please don't tease us, release है कब। जी म्यूजिक लेवल लिखता है, hey Yo Yo Honey Singh, so what happened after 10 years. Urvashi Rautela को भी टैग करा था। अब आ जाते हैं मेन बातचीत पे। जैसे कि आप सबको पता है, जितने भी हनी पाजी के फैंस हैं, कि कल भाई सिर्फ एक डे नहीं है, कल भाई बहुत बड़ा फेस्टिवल है, क्योंकि अपने हनी पाजी का बर्थडे है भाई, बर्थडे बैश उनका। तो कल उनका ट्रैक भी आने वाला है बहुत तगड़ा, और ऊपर से बर्थडे भी है, तो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल डे है अपन सभी योयो आर्मी के लिए। तो आपको करना क्या है ना भाई, जितने भी हनी पाजी के फैंस हैं भाई एकजुट हो जाओ, यूनिटी अभी दिखाने का टाइम है भाई। जैसे ही रात के 12 बजते हैं ना, अभी 1-2 घंटे बस बचे हैं, है ना, 1 घंटा बचा है, आप ट्विटर पे जाओ और ट्विटर पे ना आपको हैशटैग्स चलाने हैं, ठीक है, ट्वीट करना है। आपको स्क्रीन पे सामने दिख रहा होगा hashtag happy birthday Yo Yo Honey Singh. बिल्कुल भी आपको स्पेस नहीं देना है, ट्वीट्स करते जाना भाई, जितने हो सके करते जाना, ठीक है, जितना आप पे बनता है। और जैसे ही सुबह 11 बजे बिगड़ियां हीरा ट्रैक ड्रॉप होता है तो भाई हैशटैग बिगड़ियां हीरा भी आप ट्रेंड कराना है ना, वो भी ट्वीट्स करते रहना। तो अभी जैसे ही रात के 12 बजते हैं ट्विटर पे मिलते हैं सब लोग और ट्वीट्स करना चालू कर देंगे, है ना। तुम्हारे भाई ने भी नया ट्विटर अकाउंट बनाया है, पुराना बंद हो चुका है, तो link is in the description, जाके फॉलो करो, है ना, और ट्वीट्स करना चालू कर देना है। आप ध्यान से देख लो भाई ट्वीट करना क्या है, बिल्कुल भी स्पेस नहीं देना है, सेम आपको यही लिखना है। कल सबको दिखा देना है भाई हनी पाजी के फैंस की क्या पावर है और हनी पाजी कौन है। तुम सब खुद सोचो ना भाई, अपने हनी पाजी जब ये सब देखेंगे इतना ज़्यादा प्यार, तो भाई वो कितने मोटिवेट होंगे, है ना, उनको कितना अच्छा लगेगा। वो खुद सोचेंगे मेरे फैंस मेरे लिए सब कुछ हैं, वो मेरे से कितना ज़्यादा प्यार करते हैं। तो भाई आप लोग ये चीज़ें मत भूलना, रात के 12 बजे ट्विटर पे मिलते हैं, आप सब लोग आ जाना। बाकी मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को हनी पाजी के फैन हो। बाय।